हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे यूट्यूब चैनल में। आज के वीडियो में हम लोग समझने वाले हैं कि शासन होता क्या है, यानी कि इंग्लिश से इसको Regimes कहते हैं, और शासन के क्या प्रकार होते हैं। पॉलिटिकल साइंस के में शासन शब्द काफ़ी ज़्यादा प्रयोग होता है, राजनीतिक विज्ञान में इसका प्रयोग काफ़ी ज़्यादा होता है और इसके बारे में समझ हमें ज़रूर होनी चाहिए। तो चलिए समझते हैं कि शासन क्या होता है। आप लोगों ने देखा होगा कि कोई भी सरकारें बनती है, कोई भी सरकारें बनती है तो हम ये क्या कहते हैं कि फला सरकार जीता है तो वह अगले पाँच साल तक देश में शासन करेगा, ये हम कहते हैं। तो शासन का मतलब क्या हो गया कि देश को वह चलाता है, देश को वह कंट्रोल करता है, देश में क्या नियम बनाएंगे, क्या बनने चाहिए, क्या नियम हटने चाहिए, ये सारा चीज़ वो करते हैं। तो यानी कि शासन का मतलब सीधा तौर पर आप लोग जरूर समझ में जरूर आप लोग को आ गया होगा, यानी कि सरकारें देश को चलाती है, देश पर शासन करती है एक तरीका से। लेकिन इसका मतलब ये नहीं होता है कि वो सरकार जो होता है वो लोगों का दमन करता है, एक जो होता है ना कि तानाशाह जैसा काम करता है, वो तो तानाशाह नहीं होता, वो लोगों के अनुसार काम, लोगों के भलाई के लिए काम करता है। ऐसा नहीं कि लोगों के साथ अत्याचार करता है, लोगों का भलाई करता है। क्योंकि कोई भी सरकार जब चुना जाता है तो वो आम जनता ही चुनता है, और जब तक चाहे आम जनता तब तक ही वही सरकार काम करेगा, और जब चाहेगा आम जनता तो उसे हटा सकता है। ठीक है, तो ये चीज़ होता है सरकार, सरकार के अंदर में ही शासन आता है। तो देखिए, राजनीतिक विज्ञान में शासन का आमतौर पर नियमों और मापदंडों के एक समूह के रूप में परिभाषित किया जाता है, जो कि यह निर्धारित करते हैं कि किसी देश में राजनीति कैसे काम करती है। यानी कि शासन जब होता है तो शासन राजनीतिक दल ही करती है, और राजनीतिक दल शासन करती है तो उसे कुछ नियमों को मानना पड़ता है, उसको संविधान के नियमों के अंदर ही वो काम कर सकता है। तो ये चीज़ होता है। तो ये नियम औपचारिक हो सकते हैं, जैसे कि फ्रांस में एक संवैधानिक प्रावधान जो कि पुष्टि करता है कि राष्ट्रपति पाँच साल के लिए चुने जाते हैं। ठीक है, अब ये राष्ट्रपति पाँच साल के लिए चुने जाते हैं और ये पाँच साल तक काम करेंगे तो एक संवैधानिक चीज़ हो गया, और ये कह सकते हैं कि पाँच साल तक वहाँ पर वो शासन करेंगे। वहीं दूसरी ओर देखेंगे कि अनौपचारिक में कर सकते हैं, जैसे यूनाइटेड किंगडम में एक परंपरा है जो कि यह सुनिश्चित करता है कि सम्राट विधेयकों को वीटो नहीं कर सकता, भले ही तकनीकी रूप से ऐसा करने की अनुमति हो। ठीक है, आगे देखते हैं। लेकिन अगर हम देखें, अब शासन का मतलब हम वो जान रहे हैं कि सरकारें देश को चलाती है तो वो शासन होता है, लेकिन कभी कई बार हम जब इतिहास पढ़ते हैं तो शासन का मतलब ये भी लगता है कि हमारे दिमाग में एक चीज़ आता है कि शासन का मतलब होता है लोगों का आ, लोगों को बहुत ज़्यादा परेशान करके शासन करना, यानी तानाशाही टाइप का शासन करना। यही चीज़ लिखा हुआ है कि रोज़मर्रा की भाषा में इस शब्द का नकारात्मक अर्थ निकालता है। तो कोई नकारात्मक अर्थ होता है कि लोग आमतौर पर इसे निरंकुश और दमनकारी प्रणाली मानने लगते हैं। ठीक है, तो आगे देखिए कि शासन बनाम सरकार, क्योंकि हमने पहले ही बताया कि जो सरकार होता है, सरकार ही देश में शासन करता है, यानी कि ये दोनों एक दूसरे के पैरेलल है, दोनों साथ साथ में चलते हैं। और साथ देखिए, शासन के विपरीत जो कि अधिक सामान्य शब्द है, सरकार का तात्पर्य ऐसे लोगों के समूह से है जो कि किसी देश को नियंत्रित करते हैं। यानी कि सरकार में बहुत सारे लोग होते हैं और देश को नियंत्रित करते हैं, देश के लोकल कानून नियम बनाते हैं। तो जैसे इसमें क्या हो सकता है, सरकार में हो सकते हैं राष्ट्रपति हो सकता है, प्रधानमंत्री हो सकता है, मंत्री हो सकता है, सचिव, सम्राट, ये सारी चीज़ जो कि सरकार के अंतर्गत में आते हैं। और जितना भी पीरियड होता है, जैसे पाँच साल के लिए, कहीं छः साल के लिए, वो देश में शासन करते हैं और लोगों के लिए काम करते हैं। आगे समझते हैं कि शासन के प्रकार क्या होते हैं। तो आप लोगों ने एक वर्ड लोकतांत्रिक शासन जरूर सुना होगा। लोकतांत्रिक सरकार क्या होता है कि वैसे सरकारें या वैसे नेताएँ जो आम आदमी वोट देकर चुनते हैं, यानी कि आम आदमी जब वोट देके अगर नेता चुनते हैं तो नेता लोगों के लिए ही काम करते हैं, आम आदमी के लिए काम करते हैं, क्योंकि जनता ने उसे चुना है तो उसे जनता के लिए ही काम करना होगा। अगर वो काम नहीं करेंगे तो उसे उसे एक निश्चित पीरियड के बाद जनता उसे हटा सकती है, यानी कि कुर्सी से हटा सकती है। ठीक है, तो लोकतंत्र में क्या होता है कि सरकारी संस्थाएँ स्वतंत्र निष्पक्ष चुनाव में उत्पन्न होती है, जबकि नागरिक स्वतंत्रता जैसे कि होता है भाषण, धर्म, संघ, प्रेस, सभा और उचित प्रक्रिया अधिकार और राजनीतिक अधिकारों का सम्मान दिया जाता है। तो कुल मिलाकर ये बात है कि लोकतांत्रिक सरकार में क्या होता है कि सरकार निष्पक्ष चुना जाता है, आम आदमी के द्वारा चुना जाता है, कि ऐसा नहीं होता कि सरकार को पैसे से खरीद लिया जाए, ऐसा चीज़ नहीं होता है। तो निष्पक्ष होता है, चुनाव आयोग इसके लिए काम करते हैं और इसमें हर लोगों को भाषण देने का अधिकार होता है, धर्म, कोई भी धर्म अपनाने का अधिकार होता है, संघ, प्रेस, यानी कि सबका कोई ना कोई अधिकार होता है। ये अधिकार लोकतांत्रिक सरकार में ही होता है। आगे देखिए कि राजनीति की मुख्य विशेषताएँ लोगों की चुनावी प्रक्रिया का उपयोग करके सरकार को शांतिपूर्वक बदलने की क्षमता है। अब एक चीज़ क्या है कि जब लोगों ने सरकार को चुना है तो लोग उस सरकार को को हटा भी सकते हैं, यानी कि वोट देकर चुनावी प्रक्रिया के द्वारा हटा भी सकते हैं। तो लोकतांत्रिक सरकार कहाँ पर मिलते हैं? तो लोकतांत्रिक सरकार आपको फ्रांस, जर्मनी, संयुक्त राज्य अमेरिका, घाना, जापान और हमारे भारत में भी लोकतांत्रिक सरकार है, यानी कि लोकतांत्रिक सरकार लोगों की सरकार। दूसरा टाइप का जो शासन होता है वो है निरंकुश शासन। निरंकुश का शासन का अर्थ अगर सीधा सिर्फ अर्थ को समझिए कि अगर वैसा शासन जिसमें राजा तो होते हैं लेकिन राजा लोगों के खिलाफ, लोगों के मर्जी से नहीं चुने जाते, अपने अपने से अपने ताकत के बल पर कोई भी आदमी राजा बन जाता है और वो तब तक शासन में रहता है जब तक कि कोई उसे हटा ना दे, यानी कि अपने बलपूर्वक वो शासन करता है और लोगों को तंग भी कर सकता है, मन मर्जी लोगों पर टैक्स लगा सकता है, मन मर्जी लोगों को परेशान भी कर सकता है, यानी कि सत्ता पर लोगों का कोई अंकुश नहीं होता है, आदमी उस सरकार को हटा नहीं सकता है, तो वो होता है निरंकुश सरकार।
देखिए, शासन स्वतंत्र और निष्पक्ष चुनावों से नहीं बल्कि अन्य तरीके जैसे कि चुनाव में धांधली, तख्ता पलट, क्रांति, वंशानुगत उत्तराधिकार या सत्तारूढ़ कुलीन तंत्र द्वारा नियुक्त के माध्यम से सत्ता तक पहुँचते हैं। हमने पहले बताया कि इसमें क्या होता है, निरंकुश शासन कोई चुनाव से नहीं चुना जाता जीता है। तो इसमें क्या होता है कि चुनाव में धांधली करके कोई भी सरकार बना लेता है या तख्ता पलट करके सरकार बनता है या फिर वंशानुगत रूप से सरकारें बनती है, यानी कि वंशानुगत इस तरीके से राजा का शासन एक तरीके से आप समझ सकते हैं। और इसमें क्या होता है कि राजनीतिक विरोधियों के खिलाफ दमन के विभिन्न रूपों जैसे काम से बर्खास्तगी, कारावास, निर्वासन, हत्या का उपयोग किया जाता है। अगर कोई भी सरकार राजा काम कर रहा है और राजा लोगों के लिए काम कर रहा है, कुछ भी कर रहा है, अगर राजा के खिलाफ कोई भी आदमी बोलता है या राजा के खिलाफ कुछ भी करता है तो राजा क्या करता है, उस आदमी को नौकरी से निकाल देता है या उसको जेल में डाल देता है या फिर उसको हत्या तक भी करवा सकता है। यानी कि ये सरकार क्या होता है, निरंकुश सरकार होता है, एक तरीका से तानाशाही वाला सरकार होती है। देखो, विरोधियों को सत्ता तक पहुंचने से रोकने के लिए नागरिक स्वतंत्रता को प्रतिबंधित किया जाता है। अब ये सरकार कहाँ पर देखने को मिलते हैं, तो ये समकालीन रूस, सिंगापुर, चीन, सऊदी अरब, वेनेजुएला और रवांडा में ये सब सरकारें वर्तमान समय में देखने को मिलते हैं। अगले प्रकार की सरकार जो होती है वो अधिनायकवादी शासन। अधिनायकवादी शासन भी एक तरीका से तानाशाही शासन ही होता है, ठीक है। इससे पहले हमने तानाशाही वाला शासन पढ़ा तो उससे भी ज़्यादा डेंजर ये वाला शासन होता है। देखिए, इसकी विशेषताएं क्या होती है, लेकिन वे भी अधिक दमनकारी होती है और नियंत्रित होती है, यानी कि ये लोगों को और ज़्यादा परेशान करने वाली सरकार होती है, ठीक है। दमन केवल राजनीतिक शत्रुओं के विरोध ही नहीं बल्कि समाज में भय पैदा करने के लिए पूरी तरह से निर्दोष लोगों के विरुद्ध भी किया जाता है। इसमें क्या होता है, मान के चलिए कोई राजा शासन कर रहा होता है तो राजा लोगों को डरा धमका कर रखते हैं, लोगों को परेशान कर रखते हैं, एक डर का माहौल लोगों के ऊपर बना कर रखते हैं कि लोग चाह कर भी अपनी सरकार को यानी कि राजा को बदल नहीं सकते। यहाँ तक कि मामूली राजनीतिक अवज्ञा जैसे कि कोई राजनीतिक चुटकुला सुनाना भी कठोर दंडनीय हो सकता है। उदाहरण के लिए हिटलर, स्टालिन, माओ, यानी कि लोगों के लिए इतना कड़ा नियम बना दिया जाता है कि लोग मामूली सा चुटकुला मजाक में भी नहीं बोल सकता। इसके खिलाफ अगर इस तरह का बोलता है तो उसे दंड दिया जाता है, उसे फांसी तक भी दिया जा सकता है। तो इस तरीका से हम लोगों ने शासन के समझ लिया और शासन के विभिन्न प्रकार को भी हम लोगों ने इस वीडियो में समझ लिया है। उम्मीद है आप लोग को सारा चीज़ समझ में आ गया होगा। अगर आप लोग को वीडियो पसंद आया होगा तो लाइक ज़रूर कर दें।